एक बार फिर सिद्ध हो गया कि पावर और पैसा संविधान के ऊपर आकर बैठ गया है। जिस प्रकार से हम पर अन्याय हो रहा है, पूरा भारत देश, पूरा महाराष्ट्र राज्य इसे देख रहा है। विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को ज़िम्मेदारी दी गई थी कि आप न्याय कीजिए, शिवसेना पार्टी पर जो अन्याय हो रहा है उसे रोकिए, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण है कि उन्होंने भी हम पर अन्याय ही किया। अब हमारे पास पुनः सुप्रीम कोर्ट जाने का रास्ता बचा हुआ है। हम आदरणीय सुप्रीम कोर्ट जी के पास जाएँगे, अपनी व्यथा वहाँ कहेंगे। हमें पूर्ण विश्वास है कि भले ही समय लगेगा, लेकिन न्याय हमें मिलेगा। लेकिन फिर एक बात और कहना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं कि सत्ता सरकार में बड़ी शक्ति होती है, वो चाहे तो न्याय कर दे, चाहे तो अन्याय कर दे, बशर्ते उस पर बैठा कौन है, तो उस पर बैठे लोग महाशक्ति कहलाते हैं, भारतीय जनता पार्टी कहलाते हैं, एकनाथ शिंदे की शिवसेना कहलाते हैं। आज उन्होंने सिद्ध कर दिया कि सच को बहुत मेहनत से जीत मिलती है और उन्होंने हमें विधानसभा स्पीकर के सामने हराने का काम किया है। कोई बात नहीं, हम न तो निराश हैं न नाउमीद हैं। हम पुनः सुप्रीम कोर्ट के पास अपनी बात कहेंगे, पुरजोर से कहेंगे। हमें पूर्ण विश्वास है आदरणीय महामहिम सुप्रीम कोर्ट संज्ञान लेते हुए हमें ज़रूर न्याय देंगे। लेकिन सत्ता और पावर का कैसा दुरुपयोग महाराष्ट्र की सरकार कर रही है, भारतीय जनता पार्टी कर रही है, ये देश और दुनिया के सामने हम रख रहे हैं। आप फैसला कीजिए, जनता जनार्दन से बड़ा कोई नहीं है। जनता जनार्दन, आप तय करिए कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है, किसकी असली पार्टी है, किसकी नकली पार्टी है, कौन विधायक पात्र है, कौन विधायक अपात्र है। आप पर हम सब छोड़ते हैं। आप सर्वोपरि हैं, आप सर्वमान्य हैं। आपका जब चुनाव का समय आएगा तो आप ज़रूर हमें न्याय देंगे, ऐसी हम आपसे उम्मीद करते हैं।
तुम्ही पाहत आहात VISTA NEWS Marathi.